क्या हम घर पर और वो भी कड़ाई में मार्केट जैसे लादी पाउ या फिर ब्रेड बना सकते हैं तो अगर बना सकते हैं तो वो कैसे तो चलिए आज देखते हैं इस वीडियो में कि हम घर पे लादी पाउ या फिर ब्रेड कड़ाई में कैसे बना सकते हैं तो चलिए फटाफट से रेसेपी स्टार्ट करते हैं तो लादी पाव बनाने के लिए यहां पे हमें चाहिए दूद तो यहां पे मैंने एक पाउच दूद ले लिया है जो 500 ml का है तो सारा दूद यहां पे यूज नहीं होगा लेकिन इसमें से हम थोड़ा सा दूद भी यूज करेंगे लेकिन दूद को हमें सबसे पहले गरम करना है तो यहां पे एक पैन के अंदर मैंने थोड़ा सा पानी डाल दिया है ताकि दूद नीचे से चिपके नहीं और एक पॉच दूद मेंने इसके अंदर डाल दिया है यानि कि 500 गरम दूद मेंने इसके अंदर डाल दिया है तो चलिए अब Gas की Flame को on कर लेते हैं और दूद को हम गरम करने के लिए रख देते हैं लेकिन दूद को ऐसे ही नहीं छोड़ देना है बीच बीच में हमें इसे mix करते रहना है ताकि जो मलाई है वो दूद से अलगना हो जाए तो इसे medium flame पे हमें पकाना है मतब कि इसे उबालना है एक उबाल आने के बाद इसे हमें 2-3 minute अच्छे से उबाल लेना है ताकि दूद थोड़ा सा गाड़ा हो जाए और थोड़ा सा रेड्यूस हो जाए तो यहाँ पे तकरीबन 300 ml जितना दूद बचे उतना हमें उसे उबालना है चलिए दूद उबल गया है अब उसे थोड़ा सा ठंडा कर लेते हैं क्योंकि इतना गरम दूद हमारे पाउं बनाने के लिए बहुत ही जादा गरम हो जाएगा तो इसे थोड़ा सा ठंडा कर लेते हैं तो एक बरतन में मैंने थोड़ा सा पानी ले लिया है और यह जो दूद वाला पैन है उसके अंदर रख दिया है और अब कंटिनिसली इस तरह दूद को हम हिलाएंगे ताकि दूद फटा-फट से ठंडा हो जाए अगर आपके पास टाइम है तो आप इसे पंखे के नीचे रखकर भी ठंडा कर सकते हो लेकिन इस तरह ये फटा-फट से ठंडा हो जाता है यहाँ पर दूद को हमें एकदम ठंडा नहीं करना है दूद को हमें थोड़ा सा गुन-गुना रखना है आप उंगली डाल कर इसे चेक कर सकते हो आपकी उंगली सह सके उतना दूद गरम होना चाहिए चले थोड़ा सा दूद मैंने एक बोल के अंदर निकाल लिया है तकर रिबन दो कंची भर के और बाखी बचा दूद में एक बड़े से बोल में ले लोगी तो यहां पर तकरिबर मैंने 1.5 cup जितना दूद ले लिया है एक गोल में चले अब इसके अंदर डाल देते हैं चीनी, तो यहां पर मैंने 1 टेबल स्पून जितनी चीनी ली है और 1 टीज स्पून जितनी इसके अंदर डाल देंगे इस्ट तो east से हमारा ये जो पाउं है वो बहुत ही बढ़िया बनेगा बहुत ही soft बनेगा और अब इसे ढगकर हमें 5-10 मिट के लिए रखते ना है जब तक की east एकदम activate ना हो जाए तो ये देखिए east हमारी अच्छे से activate हो गई है चले अब इसके अंदर डाल देते हैं मैदा तो यहाँ पर मैदा हमें कितना चाहिए तो हमने रेड़ कब दूर लिया था तो सामने हमें थाइकब जितना मैदा चाहिए लेकिन अभी मैं दो कपि इसके अंदर add करूँगी बाकी आधा कब जो मैदा है वो मैं इसके अंदर बाद मै आढ़ करूँगी और अब इसके अंदर डाल देंगे नमक, तो यहां पे नमक मैंने एक चमच इतना लिया है, और अब प्लेटफॉर्म को हमें थोड़ा सा साफ कर लेना है, वैसे मेरा प्लेटफॉर्म एकदम साफ है, लेकिन फिर से मैंने इसे अच्छे से एकदम साफ कपड़े से साफ कर लिय क्योंकि यह जो प्लेटफॉर्म है उसके ओपर ही हम आठा गुतेंगे तो बाउल के अंदर जो हमने आठा और नमक मिक्स किया था दूद की अंदर उसे अच्छे से पहले मिक्स कर लेते हैं और अब इसे रख देते हैं मतलब कि निकाल लेते हैं प्लेटफॉम के उपर अभी आपको लग रहा होगा कि ये बैटर बहुत ही पतला है लेकिन इसके अधर अभी 50 см मैदा और जाएगा और इसे इस तरह हमें अच्छे से मिक्स करते रहना है धीरे दीरे ये गाड़ा होने लगेगा तो तकरिबन 5 मेट इस तरह हमें मिक्स करने के बाद आदा कॉप मैदा अड़ कर लेना है मैंने मैदा अभी एड़ कर लिया है लेकिन वो शूट करना रह गया है और इसे हमें इस तरह गूंते रहना है तो आप मेरी हालत देख सकते हो क्योंकि मैटा बहुत स्टिकी होता है तो इसे इस तरह गूंतने में बहुत ही मैनत लगती है इस तरह हम डो को खीचते हुए गूतेंगे तो इसके अंदर ग्लूटन डेवलप होगा और अगर ग्लूटन डेवलप होगा तभी हमारे पाउं और ब्रेट अच्छे से सौफ्ट बनेंगे तो यहाँ पे तकरिबन मैंने डो को 15 मिनिट तक इस तरह गूता है और डो हमारा एकदम रेडी है तो चलिए बोल के अंदर थोड़ा सा ओयल ग्रिस कर लेते हैं और डो के ओपर भी थोड़ा सा ओयल लगा लेते हैं ताकि चिपके नहीं और अब एक कॉटन के घीले कपड़े से इसे कवर करके रख देते हैं साइड में एक गंटे के लिए तो एक गंटे में डो हमारा अच्छे से फर्मेंट होगे रेडी हो जाएगा तो यहाँ पर तकरिबन एक गंटा हो चुका है और आप देख सकते हो कि डो हमारा अच्छे से फर्मेंट हो गया है और अब ले लेते हैं एक ट्रे तो इस तरह की अलुमिनम की ट्रे लेंगे और उसे हमें ओयल से अच्छे से ग्रिस कर लेना है और अब डो को हम खोल के देखते हैं तो यह देखिए यह जो कॉटन का कपड़ा हमने इसके उपर लगाया था उसकी वज़े से एक चिपक गया है कॉटन के कपड़े में तो अगर आपके पास ट्रांसफरेंट फोईल है तो उससे आप इसे कवर करें ताकि यह चिपके नहीं मेरे पास था लेकिन खतम हो गया था तो मैंने इसे इस तरह कवर किया था और इस तरह रोल करके हमें इसे अच्छे से एक गोला बना लेना है तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि मैं किस तरह गोला बना रहे हूँ आटे को हमें इस तरह ओपर से नीचे लाना है और नीचे की तरफ थोड़ा सा इस तरह दबा लेना है और रोल करते हुए हमें इस तरह एक गोला तयार कर लेना है तो इस तरह सारे गोले हम ready कर लेंगे गोलों में दरार नहीं होनी चाहिए उतना हमें थोड़ा सा ध्यान रखना है तो इस तरह हम बनाएंगे तो बिल्कुल भी दरार नहीं रहेगी तो चलिए सारे गोले मैंने ready कर लिये हैं और इस तरह थोड़ी थोड़ी जगा चोड़के मैंने इसे ट्रे में रख लिया है लेकिन ट्रे में थोड़ी से जगा कम पड़ रही थी तो मैंने सोचा चलो लगे हाथो bread भी बना लेते हैं तो मेरे पास इस तरह का bread बनाने का mold भी है तो उसे मैंने अच्छे से ऑुल से ग्रिस कर लिया है और यह जो बचा हुआ डो है उसे हमें इस तरह फैला लेना है और यह जो मोल्ड हमने रैड़ी किया है उसके अंदर रख देना है तो इस तरह हम ब्रेड भी गर पे इज़िली बना सकते हैं तो एक ही बारी में हमने ब्रेड और पाउ दोनों बना लिए हैं, मतलब के अभी बनाए नहीं है, बनना बाकी है, चलिए अब ये जो डो, मतलब के ये जो गोले हमने रैडी किये हैं, उसके उपर लगा देते हैं दूद, जो हमने पहले थोड़ा सा निकाल के रखा था, तो ब दूद बचा था, उसमें मैंने एक चमच बर के चीनी डाल दी है, और उसे साइड में रख दिया है, ताकि एक गंटे में चीनी अच्छे से मेल्ट हो जाए, चलिए अब यहाँ पे मैंने ले लिए हैं, एक कड़ाई और एक पतीला, तो यहाँ पे ऐलुमिनम की बरतर हमें तो इस तरह के ऐलुमिनम की कड़ाई सबके गर में होती है, और अगर नहीं है तो इस तरह का पतीला भी होगा, तो दोनों में हम डाल देंगे नमक, यह नमक में बार बार यूज़ करती हूँ, जब भी मुझे बेकिंग करनी होती है, तब इसी नमक का यूज़ में फिर से क तक हमारा होममेड ओन है, वो प्रिहीट हो जाए, अवन जब तक प्रि हीट हो रहा था, तब तक मैंने दोनों डो के उपर जो दूद के अंदर हमने चीनी गोली थी, वो वाला दूद इसके उपर लगा लिया है, चीनी वाला दूद लगाने से यह जो पाउं और बेड है, तो मैंने बर्तन चेंज कर लिया है और यह जो ब्रेडवारा मोल्ड है मैंने दूसरे बर्तन में रख दिया है उसे डख दिया है और यह जो पतिला है उसमें मैंने रख दिया है पाव वाला ट्रे लेकिन इसमें भी थोड़ी से गड़बर होने वाली है क्योंकि यह जो डखकन किया है बहुत ही प्राप्लम हो रहे थी मुझे लेकिन फाइनली मेरे पाउं बन करके रेडी है 15 से 20 मिनिट में ये पाउं बन करके रेडी हो गए थे और यहां पर मिडियम फ्लेम पे मैंने इन दोनों को बेक किया है तो चलिए फाइनली पाउं और ब्रेट बन करके रेडी है तो इसे निकाल लेते हैं और अब इसके उपर लगा लेंगे बटर क्योंकि बटर लगाने से इसके उपर शाइनिंग बहुत ही बढ़िया आती है और बटर लगाने के बार इसे हमें फिर से डखकर 5 मिनिट के लिए रख देना है तो गिले कपड़े से इसे डखकर रख देंग ब्रेट को तो इस तरह चाकू से इसकी साइड को हमें छुडा लेना है यह इसी ली छूट चाती है और अब ब्रेट को हम करेंगे डी मोल्ड तो यह दिखिए मोल्ड को मैंने उल्टा कर दिया तो इसीली फटा फट से अपने आप ही ब्रेट निकल के आ गई और यहां पर आ अब आप फिर से अपना शेप ले रही है मतलब कि ब्रेट हमारी बहुत ही सॉफ्ट बनी है आपको मैं इसे कट करके भी दिखाती हूँ तो यह दिखिए और पाउं भी बहुत ही सॉफ्ट बने थे पाउ की सॉफ्टनेस भी आप देख सकते हो कि कितने सॉफ्ट बने है तो आपको आज की रेसिपी कैसी लगी प्लीज मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना और अगर रेसिपी पसंद आई है तो अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ ज़रूर शेयर करना तो चले मिलते हैं जल्दी नेक्स रेसिपी के साथ तब तक के लिए बाई जैशी करशन